हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू सपनाज फूड वर्ल मैं सपना लोड़ा फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे चीजी पीजा डोसा की रेसिपी वैसे तो हम हमेशा ही डोसा बनाते हैं पर इसे आज हम बनाएंगे एक नए फ्लेवर के साथ तो इसे क्रिस्पी कैसे बनाते हैं इसके ल बारिक कट की हुई शिमला मेच और इन सभी सबजियों को मैंने चौपर में से बारिक कट कर ली हैं, फिर इसमें मिलाएंगे आधा कब बारिक कटा हुआ टमाटर जिसके बीच मैंने निकाल कर ले लिये हैं, दो हरी मेच जिसको मैंने बारिक कट कर लिया हैं, और थोड़ा सा ह और आधा कब बारिक कटा हुआ प्यास और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे सबजियों को आप कम जादा भी कर सकते हैं आपको जो सबजिया ज्यादा पसंद है वो सबजिया इसमें आप जादा ले सकते हैं यहाँ पर हमारा स्टफिंग तयार है अब करते हैं डोस के लिए बनाते हैं फ्रेंट्स डोसा अच्छे से क्रिस्पी हो जाए इसके लिए मैंने डोसा में आधह कब पोहा को अच्छे से बिगो और फिर बारिक करकर बैटर में मिलाया है अब डोसा सेट होने के बाद इसके उपर लगाएंगे बटर और बटर लगाने से ये डोसा एकदम क्रिस्पी और टेस्टी बनेगा तो इसके उपर लगाएंगे रेडी मेड पीजा सॉस और इसे हम अच्छे से स्प्रेड करके ले लेंगे तो यहाँ पर सॉस हमारा अच्छे से स्प्रेड हो जाने के बाद हम इसके उपर लगाएंगे सभी बारी कट किये ह वेजिटबल्स को और गैस की फ्लेम हमें लो टू मिडियम ही रखनी है वेजिटबल्स को अच्छे से हमें मिलाकर और फिर दबाकर हमें सेट करके ले लिना है तो यहाँ पर सभी वेजिटेबल्स को मैंने अच्छे से स्प्रेड कर लिया है अब उपर से मिलाते हैं प्रोसेस चीज जिसको मैंने ग्रेट करके लिया है और चीज हमें थोड़ा सा जादा ही लेना है फिर इसके उपर मिलाएंगे रेड चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा मिक्सब्स जिससे ये डोसा एकदम पीज़ा स्टाइल बनेगा और इसे हम दो से तीन मिनिट के लिए मेडियम टो हाई फ्लेम पर होने देंगे तो तीन मिनिट के बार आप देख सकते हैं चिज़ी पीज़ा डोसा एकदम क्रिस्पी, बढ़िया और यम्मी बना है तो इसे हम सर्विंग के लिए ले लेते हैं तो जैसे हम पीज़ा कट करते हैं उसी प्रकार से हम इसे कट करके ले लेंगे फ्रेंड्स ये पीज़ा डोसा बच्चों को तो बहुत पसंद आता है और ये हेल्दी भी है तो देर किस बात की है इसे एक बार ज़रूर बनाईएगा ये सबी को बहुत पसंद आएगा तो इसे बनाईए और एंजॉय कीजिए और ऐसे ही नई नई रेसिपी देखने के लिए वीडियो को लाइक शेर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और हाँ आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये कमेंट करके जरूर बताईए तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए इ मेंट करना ना भूलिए एक जरूर और में पर रेसिपी को सब्सक्राइब करना लगी ये आपको।